हेलो गाइस, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं YG और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे bailment जो कि Chapter IX है Indian Contract Act का। तो बिना टाइम वेस्ट करे अपन शुरू करते हैं। Bailment में बेसिकली क्या होता है, ये अपना पर्सन वन है और ये अपना पर्सन टू है। पर्सन वन पर्सन टू को कोई से भी गुड्स देता है कुछ भी पर्पस के लिए, तो उस प्रोसेस को bailment कहते हैं। जो bailment के लिए दे रहा है गुड्स वो अपना होता है बेलर, ठीक है, और जो अपना गुड्स जिसको मिल रहे हैं वो होता है बेली। अब ये गुड्स वो पर्पस फुलफिल होने के बाद वापस रिटर्न कर देने होते हैं बेलर को। ये एक रूल है जो आप ध्यान रख लो, काफ़ी ईजी रहेगा, कभी कंफ्यूज नहीं होगे। कोई भी चीज़ की बात कर रहे हैं, जैसे bailment की बात कर रहे हैं, तो बेलर जो होगा ना वो वो होगा जो दे रहा है अपने गुड्स, और बेली वो होगा जिसको मिल रहे हैं। जैसे पॉन करने की बात करें, आगे Pledge भी आएगा bailment में, तो जो पॉनर होता है वो अपना सामान पॉन कर रहा है, और पॉनी जो होता है जिसको वो सामान मिल रहा है उस प्रोसेस में, समझ रहे हो। ई अगर आ रहा है एंड में तो जिसको सामान मिल रहा है जो सामने वाली पार्टी है, और अर आ रहा है तो जो पार्टी अपनी फर्स्ट पार्टी जो दे रही है, ठीक है। हर जगह यही रूल फॉलो होता है। तो बेलर और बेली, पॉनर, पॉनी, ऐसे कंफ्यूज मत होना कि कौन कौन है, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत लोग, लेकिन इतना कंफ्यूज होने की बात ही नहीं अगर फंडामेंटल क्लियर है तो। तो इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स जो bailment के हैं वो मैं पढ़ा रहा हूँ, तो अपन ने इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स लिख लिए जिससे कंसेप्चुअल क्लैरिटी आ जाएगी। सबसे पहला, bailor has a duty to disclose faults in goods bailed. अब मान लो ये जो गुड्स दिए इस एग्जाम्पल में, ये गुड्स एक टीवी है, ये टीवी यूज़ करने के लिए इसने इसको दिया या कुछ भी काम के लिए दिया, रिपेयर के लिए दिया, और इसने बताया नहीं कि भाई ये टीवी की पूरी बॉडी में करंट आता है बहुत तेज़, बताना भूल गया। ये क्या चीज़ है, ये फॉल्ट है। फॉल्ट जो क्या कर सकती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्क रखती है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिस्क की इस फॉल्ट की वजह से इसको अगर कुछ नुकसान होता है और इसने पहले इसको बताया नहीं है तो बेलर कंपनसेशन देगा, कॉमन सेंस है। फिर उसके बाद मान लो टीवी इसको दे दिया किसी भी काम के लिए, ये टीवी यूज़ कर रहा है तो इसकी जिम्मेदारी बनती है कि एक रीजनेबल केयर रखे, ठीक है। रीजनेबल केयर अगर ये नहीं रखेगा और कुछ भी दिक्कत आ जाती है, मतलब मान लो इसने पानी फेंक दिया टीवी, टीवी ख़राब हो गया, तो ये रीजनेबल नहीं है कि आप टीवी पे पानी फेंक दो, तो बेली बेलर को कॉम्पनसेशन देगा। लेकिन मान लो इसने रीजनेबल केयर रखा, ये टीवी कुछ स्पेशल काइंड का टीवी है और ये एकदम एसी में ही चलना चाहिए हमेशा, अगर ये थोड़ा सा भी गर्म हुआ तो ये फट जाएगा, ये रीजनेबल बात नहीं है। लेकिन इसने तो नॉर्मली चला लिया भैया, इसको क्या पता टीवी थोड़ी देर चला के फट जाएगा, इसका कुछ प्रॉब्लम है हीटिंग का, तो ये बात इसने इसको बताई नहीं थी। तो इसने रीजनेबल अगर केयर रखी होगी ना तो फिर कोई ये वाली जिम्मेदारी नहीं बनती है, रीजनेबल केयर तक जिम्मेदारी बनती है। फिर उसके बाद bailee can use the goods only for the use he is authorised, वही वाली बात है। अब अपन यहाँ पे ले लेते हैं, टीवी हटाओ, यहाँ पे है हॉर्स, इसने इसको हॉर्स दिया, इसने हॉर्स किस लिए दिया, इसने बोला कि भाई तुम्हारी राइडिंग के लिए हॉर्स है और किसी काम के लिए नहीं है। ऑथराइज्ड यूज़ क्या है, राइडिंग। लेकिन जो अपना बेली है इसने तांगा बना दिया हॉर्स का, इसने लगा दी घोड़ा गाड़ी पीछे और लोगों को घुमाया मस्त उसमें, तो ये ऑथराइज्ड यूज़ नहीं था, तो बेली बेलर को कंपनसेशन देगा, सिंपल। अगर बेली मिक्स कर देता है गुड को अपने खुद के गुड्स से, बेलर ने बेली को गुड्स दिए, बेलर ने बेली को दिए सौ किलो चावल, तो सौ किलो राइस इसने इसको दिए।
अब बेली ने क्या करा, ये वाले जो चावल हैं अपने चावल के साथ मिक्स कर दिए। तो दो सिचुएशन हो सकती हैं, या तो कंसेंट से करें, बेलर ने ही बोला था मिक्स करने को, या विदाउट कंसेंट करें, बेलर ने कुछ नहीं बोला था, कंसेंट नहीं दी थी मिक्स करने की। अगर कंसेंट दी है तो मान लो ये 100 किलो चावल को ये अपने 100 किलो चावल में मिक्स कर देता है, तो इक्वल 50-50 प्रपोर्शन हो जाएगा इनका, जो टोटल प्रोडक्ट बचेगा उसमें। ये बात यहाँ लिखी है। अब मान लो कंसेंट नहीं दी थी और इसने मिक्स कर दिए, तो दो सिचुएशन हो सकती है, या तो वो सेपरेट हो सकते हैं या वो सेपरेट नहीं हो सकते। अगर वो सेपरेट हो सकते हैं तो सेपरेशन का जितना भी कॉस्ट है वो कौन देगा, वो अपना बेली देगा, क्योंकि इसने विदाउट कंसेंट मिक्स करें। अब यहाँ पर एग्जांपल में ले रहे हैं चावल, चावल के एक एक दाना वो सेपरेट करेगा, नहीं कर सकता, तो इसने मिक्स कर दिया विदाउट कंसेंट, ऐसी चीज़ जो सेपरेट नहीं हो सकती, तो कॉम्पनसेशन देगा, जो भी लॉस हुआ है 100 किलो चावल का, इसको लॉस हो गया ना, मिक्स हो गया इसके, तो वो बेली इसको देगा। ये अगला पॉइंट। फिर उसके बाद नेसेसरी एक्सपेंसेस जो भी कॉज होंगे bailment पे बेली के द्वारा, बेली जो भी नेसेसरी एक्सपेंसेस करेगा उस bailment पे वो देगा बेलर। जैसे मान लो इसने इसको घोड़ी दे दी, घोड़ा नहीं घोड़ी दे दी, और वो घोड़ी थी प्रेग्नेंट, वो घोड़ी का बच्चा हो गया उस bailment के टाइम पे, तो वो बच्चा हुआ तो ऐसे ऐसे तो बच्चा हुआ नहीं होगा, वेट वेट को बुलाया होगा, थोड़ा खर्चा वर्चा हुआ होगा, तो वो खर्चा सारा अपना बेलर देगा। नेसेसरी एक्सपेंस था, वो इग्नोर नहीं कर सकता था उस चीज़ को। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सपेंस के नहीं देगा, नेसेसरी एक्सपेंस के सिर्फ बेलर पैसे देगा बेली को। अगर वो चीज़ कोई स्पेसिफाइड टाइम के लिए दी है या स्पेसिफाइड पीरियड के लिए दी है और उस टाइम से पहले वापस ले ली जाए, जैसे मान लो ये अपना बेलर है, ये अपना बेली है, इसने इसको घोड़ा दिया एक महीने के लिए कि भैया एक मंथ के लिए मैं तुम्हें घोड़ा देता हूँ, और ये बंदे ने आगे घोड़ा चढ़ा दिया एक मंथ के लिए किराए पे, और इसने एक मंथ से पहले ही बोल दिया कि मुझे मेरा घोड़ा वापस चाहिए, तो इसको तो नुकसान हो गया ना, इसने आगे एक महीने के लिए चढ़ाया हुआ, इसकी किसी और से कोई डील हुई होगी, वो सब हुआ होगा, तो इसका नुकसान हो गया। तो स्पेसिफाइड टाइम पीरियड से पहले अगर वो अपना bailment वापस ले लेता है तो फिर कंपनसेशन देना पड़ेगा। किसको देना पड़ेगा? बेलर बेली को देगा, क्योंकि उसकी गलती थी, उसने पहले ले लिया। दूसरी सिचुएशन ले लो, अगर एक्सपायरेशन डेट के बाद तक ये रख लेता है, मान लो एक महीने के लिए घोड़ा देता है लेकिन ये दो महीने के लिए आगे दे देता है और दो महीने तक रिटर्न ही नहीं करता, तो वही वाली बात, बेली बेलर को कॉम्पनसेशन देगा। ये सब कॉमन सेंस की चीज़ें, सारे सेक्शन में भी जो जितनी भी चीज़ें लिखी हैं ना, सब कॉमन सेंस की। अगर आप नहीं पढ़ के भी थोड़ी कॉमन सेंस लगा लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन किसको कंपनसेशन देगा और who is in the wrong. तो ये हो गया अपना जस्ट bailment का। Bailment के बाद आता है Pledge. Bailment और Pledge में क्या डिफरेंस है? Bailment और Pledge में इतना ही डिफरेंस है जितना कल्पेबल होमिसाइड और मर्डर में डिफरेंस है। अगर आपने मेरा वीडियो देखा है तो आपको पता होगा मैं क्या कहने वाला हूँ। Pledge जो है वो एक bailment का टाइप होता है। Every pledge is a bailment but every bailment is not a pledge. Like every apple is a fruit but every fruit is not an apple. समझ रहे हो ना अंतर? तो ये दोनों में चीज़ों में डिफरेंस नहीं है। Pledge bailment का एक टाइप है। Bailment में अपन क्या करते हैं? गुड्स देते हैं, बेलर बेली को गुड्स देता है। Pledge में वो जो गुड्स होती है ना, वो सिक्योरिटी का काम करती है फॉर पेमेंट ऑफ अ डेप्ट और परफॉर्मेंस ऑफ अ प्रॉमिस। मतलब एक आदमी जाता है, उसको वो, वो कोई चीज़ Pledge करता है कि देखो मैं तुम्हें ये दे रहा हूँ और मैं अपनी प्रॉमिस फुलफिल नहीं करूँ तो आप मेरे से ये गुड रख लेना हमेशा के लिए, जो मैं आपको Pledge करके जा रहा हूँ ये आपका ही हो जाएगा। पॉन शॉप सुना है? पॉन शॉप, पॉन शॉप में जाके आप क्या करते हो? गिरवी रखते हो कि मेरी अंगूठी गिरवी रख लो, मुझे 10 लाख रुपए दे दो, दस लाख की कौन सी अंगूठी होती है, एक मेरी अंगूठी गिरवी रख लो, मेरे को दस हज़ार रुपये दे दो, और मैं अगर दस हज़ार रुपये नहीं लौटाऊँ तो आप मेरी अंगूठी बेच देना। तो ये हो गई Pledge, मैंने मेरी अंगूठी Pledge कर दी। यहाँ पे जो बेलर होगा ना उसको बोलेंगे पॉनर। Pledge के केस में बेलर जनरल टर्म है, यहाँ पे पॉनर हो जाएगा क्योंकि वो अपना सामान पॉन कर रहा है, और पॉनी हो जाएगा जिसको वो पॉन कर रहा है, ठीक है, वही वाला पॉनर पॉनी, पॉनर जो पॉन कर रहा है, पॉनी जिसको पॉन हो रहा है सामान। तो इतना सा जिस्ट है bailment का और bailment ऑफ Pledge का, समझ रहे हो। Pledge भी एक bailment ही होता है, bailment जनरल है, Pledge थोड़ा स्पेसिफिक है। मैंने यहाँ पे डिफरेंसेस दिए हैं तो उनके गो थ्रू कर जाते हैं अपन एक बार। जब ट्रांसफर ऑफ गुड्स करते हैं एक person to another for a specific purpose is known as bailment. जब अपन ट्रांसफर ऑफ गुड्स करते हैं from one person to another as security for repayment of debt is known as pledge. डेप्ट या फिर कोई प्रॉमिस फुलफिल करने की आप सिक्योरिटी दे रहे हो, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ डेट लिखा है मैंने, लेकिन ऊपर मैंने बता दिया पेमेंट ऑफ अ डेट और performance of a promise. Bailment, bailor, bailee defined है सेक्शन 148 में, सेक्शन इंपॉर्टेंट है। Pledge, पॉनर और पॉनी डिफाइंड है सेक्शन 172 में। फिर उसके बाद person who delivers the bail good is known as bailor, person receiving such goods is known as bailee. यहाँ पे ऐसे ही प्लेजर या पॉनर बोलेंगे, और जिसको सामने वाले को मिल रहा है वो होगा या तो प्लेजी या पॉनी, दोनों चीज़ों में से कुछ भी बोल सकते हो। Bailment में ज़रूरी नहीं है कोई कंसिडरेशन हो, लेकिन कंसिडरेशन Pledge करने में हमेशा होती है, क्योंकि जब आप Pledge कर रहे हो तो नॉर्मली डेट के लिए करते हो तो आपको डेट मिलता है, और कोई प्रॉमिस के लिए भी कर रहे हो तो प्रॉमिस कंसिडरेशन का पार्ट बन जाती है। बेली का कोई राइट नहीं होता कि जो उसको गुड्स बेल करे हैं वो उनको बेच दे। मैं घोड़ा bailment के लिए दे रहा हूँ तो घोड़ा कभी बेच नहीं सकता वो, लेकिन प्लेजी या पॉनी होता है उसका राइट होता है बेचने का। पूरा पर्पस ही यही है ना एज अ सिक्योरिटी कि मैं अपना डेट फुलफिल नहीं करूँ तो आप मेरी सिक्योरिटी बेच देना, तो राइट होता है उसका बेचने का। बेली यूज़ कर सकता है गुड्स को only for a specific purpose. जो प्लेजी या पॉनी होता है वो गुड्स को यूज़ ही नहीं कर सकता, वो सिक्योरिटी के लिए दिए, वो सिर्फ उनको रखता है, ठीक है, उनको यूज़ करना ही नहीं है। काफ़ी लोग ऐसा अज्यूम कर लेते हैं कि बेली में साफ साफ लिखा है only for a specific purpose, तो Pledge या पॉनी में कोई भी पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वरना यहाँ स्पेसिफिक पर्पस क्यों लिखते हैं। यहाँ पे तो स्पेसिफिक पर्पस है लेकिन यहाँ पे यूज़ ही नहीं कर सकते, ठीक है, अलाउड ही नहीं है। पर्पस क्या है बेल्ड गुड्स का, इज फॉर सेफ कीपिंग और रिपेयर। जैसे आपने अपना कोट ड्राई क्लीनिंग के लिए दिया तो वो भी एक होता है तरीका, ठीक है, या आपने लॉकर में सामान रखवा रखा है बैंक में, ऐसा कुछ, ठीक है। Purpose of pledged good is to act as security for repayment of debt और परफॉर्मेंस ऑफ द प्रॉमिस। तो ये मेजर मेजर इन दोनों में डिफरेंस है। यहाँ पे Pledge और bailment खत्म होता है, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता डीप में जाने की ज़रूरत है, तो मैं नहीं गया। तो ये हो गया Indian Contract Act में bailment कंप्लीट। अगर अच्छा लग गया तो फिर दूसरे वीडियो भी देख लेना कॉन्ट्रैक्ट के, यहाँ पे आ जाएंगे, और मेरी पेड कोर्सेज की प्लेलिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। और Like ठोक देना, Subscribe कर देना, कमेंट कर देना, बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, tata, take care.